नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Kuchaman online classes YouTube channel पर। एक बेहतरीन वीडियो के साथ bstc अभ्यर्थियों के लिए हम ये वीडियो है वो लेकर आ रहे हैं दोस्तों। bstc 2023 के अंदर आप सभी साथियों ने अभी ट्वेल्थ का एग्जाम दिया है और आपके सभी बड़ी सबसे बड़ी दिक्कत है जो वो है शिक्षण अभिरुचि। दोस्तों शिक्षण अभिरुचि के आपके पेपर में 200 में से 50 क्वेश्चन आने वाले हैं और ये 50 क्वेश्चन आप कैसे करें, क्योंकि अगर आपने शिक्षा मनोविज्ञान पढ़ रखी होती तो आप आसानी से ये क्वेश्चन कर सकते थे, क्योंकि शिक्षा मनोविज्ञान के बाद शिक्षण अभिरुचि बहुत ही आपको सरल लगती, लेकिन आपने वो चीज नहीं पढ़ रखी है, फिर आपके सामने दिक्कत आ रही है, तो उसी का समाधान लेकर आए कि प्रश्न हल करने की जबरदस्त ट्रिक है वो आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं बताने वाला हूं। पांच प्रश्न लेकर आया हूं, आपके द्वारा उनको सोल्व करवाऊंगा और सही उत्तर तक आपको पहुंचाऊंगा दोस्तों। इसलिए थोड़ा ध्यान से मन लगाकर ये वीडियो है, सात आठ मिनट का वीडियो रहेगा, जरूर देखना दोस्तों। एक बार सभी साथी जो हमारे साथ जुड़ रहे हैं, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर ये जबरदस्त ट्रिक आपने दिमाग में घुसा ली तो मैं कहता हूं आपका जो टारगेट है ना 50 में से 50, उसको कोई नहीं छेद सकता, क्योंकि शिक्षण अभिरुचि ये पढ़ने से याद नहीं होती है, ये अपने दिमाग पे चलती है, अपने दिमाग को काम में लेने पर चलेगी दोस्तों। मैं देखिए पहला क्वेश्चन लेकर आता हूं। यहां पे पहला क्वेश्चन है जो आपकी स्क्रीन पे आ गया है, शायद आपको दिखाई भी दे रहा है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक शिक्षक को करना चाहिए अधिक मात्रा में धन कमाना, छात्रों के शैक्षिक उत्थान के लिए प्रयास, छात्रों के हित के कार्य और छात्रों की देखभाल। अच्छा क्वेश्चन है। अब देखिए पहला रूल, अगर आप शिक्षण अभिरुचि के क्वेश्चन रोल जो है सरल कर रहे हैं तो रूल नंबर एक रहेगा, वो रहेगा दोस्तों अपने आप को अध्यापक मानो, अपने आप को अध्यापक बना लो कि आप एक अध्यापक हैं और फिर आप क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं। अब देखिए आप बन गए अध्यापक, यहां पर एक शिक्षक यानी आप, आप शिक्षक है तो आप क्या करेंगे छात्रों के लिए? अधिक मात्रा में आप धन कमाएंगे, छात्रों की भलाई होगी इससे, आपकी भलाई होगी, छात्रों की नहीं, तो यह कार्य तो आप नहीं करेंगे। छात्रों के शैक्षिक उत्थान के लिए प्रयास करेंगे, करोगे आप। छात्रों के हित के कार्य करोगे, करोगे। छात्रों की देखभाल करोगे। लेकिन यहां पर सबसे उचित विकल्प आपकी दृष्टि से कौन सा है, वो है अध्यापक है। आपको करनी क्या, आपको शिक्षा देनी है, आपको समाज को आगे बढ़ाना है, छात्रों को आगे बढ़ाना है, तो यह रहा छात्रों के शैक्षिक उत्थान के लिए प्रयास करेंगे। आप क्या करोगे, छात्रों का शैक्षिक उत्थान करोगे, शिक्षा में उनको आगे बढ़ाओगे।
अगर आप खुद को शिक्षक मान लेते हैं, जैसे ही पेपर आपके सामने आएगा, शिक्षण अभिरुचि आपके भाग एक के अंदर आने वाली है, तो जो 50 क्वेश्चन है उनमें से आपके 35 क्वेश्चन है ना, उन 35 क्वेश्चनों में खुद को शिक्षक मानना, जहां पर भी एक शिक्षक लिखा हुआ आ जाए ना, वहां पर खुद को शिक्षक मान लेना है। अपने आप को यह मान लेना है कि मैं तो शिक्षक बन गया, अब मैं क्लास में बच्चों को पढ़ा रहा हूं, फिर वो क्वेश्चन सोल्व करना है। आ गया समझ में ये? आगे चलिए, पांच क्वेश्चन है, उन क्वेश्चनों के द्वारा ही समझाऊंगा मैं आपको। दूसरा क्वेश्चन देखिए, और शायद ये पांच क्वेश्चन एग्जाम में भी आपको देखने को मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, यदि कुछ निर्धन छात्र आपसे अतिरिक्त समय में पढ़ना चाहते हैं तो आप, अब देखिए यहां पे वही रूल लागू हो रहा है। आप क्या है, एक शिक्षक है, अब गरीब बच्चे हैं जो आपसे अतिरिक्त समय के लिए पढ़ना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे उनके लिए? ऑप्शन देखिए, उनको ट्यूशन के लिए कहेंगे, उन्हें टालते रहेंगे, आवश्यकता अनुसार समय समय पर उनकी कठिनाइयों को पूरा करेंगे, उन्हें किसी अन्य शिक्षक के पास भेजेंगे। आप शिक्षक है और शिक्षक एक समाज का निर्माता होता है, एक छात्र का निर्माता होता है। क्या आप अपने लालच के लिए उन गरीब बच्चों से ट्यूशन लेंगे, उनसे रुपए लेंगे? ये काम तो आप नहीं करोगे, समझदार हो आप सभी। उन्हें टालेंगे? शिक्षक का ये कोई दायित्व नहीं है कि वो किसी बच्चे का पर्सन है उसको टाले। अगर पता नहीं है तो अगले दिन उत्तर दे, लेकिन उसको उत्तर दे, यानी कि उन्हें आप टाल नहीं सकते। आवश्यकता अनुसार समय समय पर उनकी कठिनाइयों को पूरा करेंगे, यह सही है। जैसे ही आपको समय मिलता है आप उनकी एक्स्ट्रा क्लास ले सकते हैं, उनकी जो कठिनाइयां हैं उनको दूर कर सकते हैं, कर सकते हैं मित्रों। तो ये काम आप करोगे। उन्हें किसी अन्य शिक्षक के पास भेजोगे आप? क्यों, आप शिक्षक नहीं हो क्या? खुद को शिक्षक मानकर ही हम क्या कर रहे हैं यहां पे, शिक्षण अभिरुचि सरल कर रहे हैं। तो खुद का जो श्रेष्ठ कार्य है, खुद का वो कार्य आपको चुनना है, वो कार्य चुनना है। कौन सा कार्य? जो एक समाज के निर्माण में सहायक हो। समझ गए? इस प्रकार के क्वेश्चन के अंदर समाज निर्माण में जो अच्छा लगे ना, समाज के अंदर आपके छात्र आ जाएंगे। आगे चलिए, तीसरा क्वेश्चन भी आपके सामने रख देता हूं। शायद ये पांच क्वेश्चन देखने के बाद आपको अच्छी तरह से जो चीज मैं बताना चाह रहा हूं वो समझ में आ जाएगी दोस्तों। जो चीज यहां पर है कि शिक्षण अभिरुचि को कैसे हल करना, चलिए देखते हैं। यदि कहीं पर राजनीतिक बहस हो रही है तो आप, आप है शिक्षक, सभी जो छात्र यहां पर देख रहे हैं ट्वेल्थ पास होंगे या जिन्होंने ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन के बाद भी वापस bstc के करने की सोची होगी, तो आप सभी क्या बन गए, शिक्षक बन गए। बने तो नहीं है लेकिन मान लो अब आप शिक्षक हो और आप कहीं पर बैठे हो, वहां पर राजनीतिक बहस चल रही है। पहली बात बता दूं ना, यानी ऐसा प्रश्न आए तो पहली बात राजनीति से शिक्षक का कोई लेना देना ही नहीं है। राजनीति से शिक्षक को 101% साइड में रहना चाहिए दोस्तों, समझे। फिर अपने आप को शिक्षक मानो और ऑप्शनों को पढ़ो। अब आप शिक्षक हो, राजनीति से रिलेटेड क्वेश्चन आया है, ऑप्शन पढ़ लीजिए आप। सक्रिय रूप से भाग लेंगे? नहीं। आनंद लेंगे? नहीं। किसी एक पक्ष की ओर से होंगे? नहीं, क्योंकि राजनीति में घुसना ही नहीं है शिक्षकों को, ध्यान ही नहीं देंगे, ये रहा आपका, समझे। ऐसे क्वेश्चन आते हैं और बोलते हैं कि सर हम तो गलत कराए। थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है, आपको पर्याप्त समय मिलेगा वहां पे। और मैं बता रहा हूं इस तरीके से खुद को शिक्षक मानते हुए बहुत सारे क्वेश्चन देखिए, दस क्वेश्चन ऐसे आएंगे आपके, अभी बता रहा हूं मैं, दस क्वेश्चन ऐसे रहेंगे जहां पर आपको छात्र बनना पड़ेगा, शिक्षक नहीं, वहां पर खुद को छात्र बनकर उनको हल करना भी पड़ेगा। शायद मैं क्वेश्चन लेकर आया हूं, मिल जाएगा आगे, हम वहां पर बात कर लेंगे। खुद को छात्र मानो और फिर हल करो। तो यानी अगर आप इस तरीके से क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ते हुए खुद को कभी छात्र कभी शिक्षक बनाते हुए बढ़ोगे ना, तो लिख कर कहता हूं पचास में से पचास सही करके आओगे, गलत होने का चांस ही नहीं है। इतने सरल क्वेश्चन आते हैं, ये बोलते हैं ना हार्ड क्वेश्चन आता है, नहीं आता है मित्रों, बहुत सरल पेपर आता है, बस समझने का ही आपको क्या रहता है, डर रहता है, गलती होती है, आप समझ नहीं पाते और गलती कर आते हो दोस्तों। अगला क्वेश्चन और ले लीजिए एक बार, ये क्वेश्चन देखिए, कक्षा में पढ़ाने के दौरान एक छात्र प्रश्न पूछता है तो शिक्षक को चाहिए उसे तत्काल सही जवाब दे, छात्र को उत्तर के लिए कालांश के बाद आने के लिए कहे, कोई ध्यान ना दें और अपने शिक्षण को जारी रखें, उसे डांटें, उसे कहें, शिक्षण में बाधा उत्पन्न ना करें। अब देखिए आप सभी जो छात्र यहाँ पर जुड़े हुए हैं वीडियो पर, आप सभी बन गए शिक्षक। कक्षा पाँच का एक अभ्यर्थी है, विद्यार्थी है जो आपसे प्रश्न पूछ रहा है, आप क्लास ले रहे हैं, क्लास में बता रहे हैं, लेकिन उसको शायद समझ में नहीं आ रहा है, तो उसने आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ लिया, तो आप क्या करेंगे? उसको तत्काल उत्तर देंगे ना, उसे तत्काल सही जवाब देंगे, ये रहा। अब देखिए बाकी ऑप्शनों को समझने का प्रयास कीजिए, कैसे उत्तर निकालोगे आप शिक्षण अभिरुचि के अंदर। चौथा देखिए, उसे डांटेंगे, ये कार्य शिक्षक क्या है क्या? शिक्षक अगर छात्र कुछ प्रश्न पूछ रहा है, यानी कि सबसे अच्छी कालांश, सबसे अच्छा शिक्षण माना जाता है छात्र के द्वारा प्रश्न पूछना, तो ये कार्य तो आप कर ही नहीं सकते हो, कोई ध्यान नहीं देंगे। एक शिक्षक होने के नाते आप ऐसा काम करोगे? कभी नहीं। छात्र को उत्तर के लिए कालांश के बाद आने के लिए कहेंगे। तो एक बात बताओ, 30 मिनट की हम क्लास मानते हैं, वो 5 मिनट बाद में यानी 25 मिनट शेष है, उसको कुछ मैटर समझ में नहीं आ रहा है, आप बोल रहे क्लास के बाद में पूछना, तो 25 मिनट वहां पर वो क्या करेगा, आपको देखेगा या बोर्ड को देखता रहेगा? यानी कि ऐसे पर्सन खुद दिमाग लगाइए अपने आप, आ गया ना उत्तर इसका। अगला क्वेश्चन और देख लीजिए एक बार, शिक्षकों को मार्गदर्शक माना जाता है क्योंकि, अब आप बताओ, आपको मार्गदर्शक माना जाएगा आज से दो तीन साल बाद। जैसे आपकी bstc होगी ना, bstc होगी, फिर रीट की भर्ती आएगी और लेवल प्रथम के आप अध्यापक बनोगे, उसके बाद आपको क्या माना जाएगा? शिक्षकों को मार्गदर्शन, एक छात्र का भी, एक समाज का भी, एक देश का भी। आप देश के भी मार्गदर्शक हो दोस्तों, समझ गए? तो बताइए क्यों माना जाता है? उसमें भविष्य के समाज के निर्माण की क्षमता है, वह सामाजिक आर्थिक विश्वास का प्रतीक है, वह समाज के लिए एक रखवाला है, वह कुंठाओं को आकार देने में लिप्त है। चलिए चौथा ऑप्शन, क्या कुंठाओं को आप आकार देंगे? एक आप शिक्षक हो, सबसे बड़ी पोस्ट आज समाज में है ना, तो एक करोड़पति आदमी की नहीं होती है, एक नेता की नहीं होती है, एक शिक्षक है ना, उसकी सबसे बड़ी पोस्ट एक समाज में मानी जाती है। समझ गए आप? तो आप कुंठाओं को तो नहीं देंगे और ना ही उसको आकार देने में लिप्त रहेंगे। वह समाज के लिए एक रखवाला है, सही बात है, रखवाला है वो। वह सामाजिक आर्थिक विश्वास का प्रतीक है एक देश के लिए, उसमें भविष्य के समाज के निर्माण की क्षमता है। सही सही जो यहाँ पे सही ऑप्शन आपका होगा ना, वो ए वाला होगा। अब देखिए आप समझिए यहाँ पे, यानी क्वेश्चन को समझिए कि कैसे हैं आप एक समाज के, एक भविष्य, समाज के भविष्य के निर्माता। आप छात्रों को अगर अच्छा ज्ञान देंगे, उनको एक अच्छे आगे बढ़ाएंगे, तो धीरे धीरे वो छात्र जिससे यहां से स्कूल से निकलेंगे तो एक समाज के प्रेरणा का स्रोत बनकर आगे बढ़ेंगे, जिससे समाज आगे बढ़ेगा। समाज अगर आगे बढ़ेगा तो एक राज्य आगे बढ़ेगा, राज्य आगे बढ़ेगा तो हमारा देश आगे बढ़ेगा। इस वजह से शिक्षक को मार्गदर्शक माना जाता है। देखिए पांच क्वेश्चन थे, मैंने आपको अच्छी तरह समझा दिए। अब देखिए जो मैं यहां पे बताने वाला हूं वो चीज समझ लीजिए। जो हमारी ट्रिक थी ना, वो ट्रिक क्या है ये समझिए आप। पचास क्वेश्चन पेपर में आएंगे आपके, पैंतीस क्वेश्चन ऐसे आएंगे जिनके अंदर आपको खुद को शिक्षक बनना है। समझिए आप, यहां पे खुद को शिक्षक बनना है। दस क्वेश्चन आएंगे यहां पर जिनके अंदर खुद को आप सभी सा, जो साथी है आपको छात्र बनकर उत्तर देना है। और पांच क्वेश्चन है ना वो आएंगे जिनके अंदर आपकी परिभाषा भी आएगी, जिनके अंदर परिभाषा आएगी, या परिभाषा किसने दी, या ये इसकी ये परिभाषा है, ये पूछी जा सकती है, या जो दृश्य सर्वे सामग्री है उनसे रिलेटेड आएंगे, दृश्य सर्वे सामग्री से रिलेटेड क्वेश्चन है वो पूछे जाएंगे दोस्तों। इस प्रकार का आपका पेपर है वो बनकर आता है। तो अगर आपको ये मानकर चलिए कि देखिए पचास में से पचास मैं बोल रहा हूं आपको, लेकिन मेरे को पता है कि आप नहीं अटेंड कर पाओगे, फिर भी अगर हम पूरे तन मन धन के साथ जाएंगे तो एक दो या तीन क्वेश्चन आपके गलत होंगे, इससे ज्यादा नहीं होंगे। यानी 45 प्लस स्कोर आप आराम से अटेंड कर सकते हो, आपको उसके लिए कोई अधिक काम नहीं करना है। क्वेश्चन को धीरे से क्वेश्चन को पढ़िए, उसमें अगर शिक्षक की बात हो रही है तो आप शिक्षक बन जाओ और फिर चारों ऑप्शन पढ़ो। अगर उसके अंदर छात्र की बात हो रही है तो आप छात्र बन जाओ और फिर ऑप्शन पढ़ो। और परिभाषाएं तीन या चार प्रश्न परिभाषाओं के आते हैं। सर, सर्वे दृश्य, अब आपको पूछ लिया कि निम्न में से सर्वे दृश्य, ऑप्शन में टेलीविजन मिल गया, अपने आप दिमाग लगाओ रेडियो क्या है, सर्वे है, टेलीविजन क्या है, सर्वे और दृश्य, ग्रामोफोन क्या है, सर्वे है, समझ गए। तो इनको देखते ही ब्लैक बोर्ड क्या है, ब्लैक बोर्ड क्या है, सर्वे दृश्य दोनों होता है, क्यों अध्यापक लिखते हुए बोलता है वहां पे। तो ये चीजें है ना, इनको आप आसानी से सोल्व कर सकते हो। और मैं फिर बोल रहा हूं सभी साथियों से, जब भी शिक्षक का क्वेश्चन बने शिक्षक बन जाना, जब भी छात्र का क्वेश्चन बने छात्र बन जाना। ये पांच प्रश्न है जिनकी परिभाषाएं आपने पढ़ ली है। सर्वे दृश्य साधनों को थोड़ा ध्यान से, आठ दस सर्वे दृश्य साधनों से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं उनको पढ़ लेना। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी एक बार कमेंट कर देना। अब इसके अलावा देखिए एक चीज और बता देता हूं मैं आपको, समझने का यहां पर प्रयास कीजिएगा आप। जो चीज थी मैंने बता दिया, अब आपको डाउट रहेगा। आपके चार सब्जेक्ट है, हम teaching aptitude की बात कर ली, जीके की बात कर लेंगे, समझ गए। यहाँ पे जीके कैसे करना है, जीके के बाद हमारे आएगी रीजनिंग, रीजनिंग कैसे करनी है, फिर हमारी हिंदी और इंग्लिश, ये दो चीजें आपने ट्वेल्थ में पढ़ रखी है तो इनकी आपको दिक्कत नहीं है, ये तो छोड़ दो आप। teaching aptitude मैंने बता दिया है, अगर मेरे अकॉर्डिंग आपने, आप एक मॉडल पेपर हल करके देख लो खुद, अभी बैठकर मॉडल पेपर हल करके फिर कमेंट करके बता देना मेरे को, इसके अंदर आप आराम से अच्छा स्कोर कवर कर लेंगे। रीजनिंग और जीके की अगर हम बात करते हैं, जीके को आपको अधिक से अधिक क्वेश्चन है वो पढ़ने हैं। आज से अगले एग्जाम तक आपको कम से कम चार हजार से अधिक क्वेश्चन पढ़कर जाने हैं, समझ गए। और रीजनिंग है जिसके लिए मैं अलग से एक वीडियो लेकर आऊंगा, पंद्रह क्वेश्चन लेकर आऊंगा और पंद्रह क्वेश्चन तरीका बता दूंगा, ट्रिक बता दूंगा, उनसे बाहर नहीं जाएगा। तो वो क्वेश्चन आपको देखने हैं ना, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कल या परसों वीडियो आ जाएगा। पंद्रह क्वेश्चन उसी प्रकार के एग्जाम में आते हैं हर बार, क्योंकि एक क्वेश्चन है ना उसके तीन पार्ट बनकर आते हैं, एक क्वेश्चन को तीन बार पूछा जाता है अलग अलग टाइप से, समझ गए आप। तो लगभग आपके चालीस प्लस रीजनिंग में हो जाएंगे दोस्तों। इसके अलावा आपको कोई भी डाउट है, किसी भी प्रकार की आप कोई जानकारी चाहते हैं या मेरे से बात करना चाहते हैं या मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, तो यहां पर इंस्टाग्राम आईडी आपको दिखाई दे रही है, उस पर जाकर आप मेरे को मैसेज कर सकते हैं दोस्तों। वीडियो को अभी तक आपने लाइक या शेयर ये कार्य नहीं किया तो आपसे निवेदन है मेरा हाथ जोड़ के कि लाइक और शेयर जरूर कर दें। और जो भी साथी हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।